दूसरे चरण में भाजपा को मिलेगी सपा से सबसे बड़ी टक्कर, ये हैं चार बड़े कारण। बसपा का दम भी भाजपा को पहुंचाएगा नुकसान, सपा के गेम प्लान ने सबको चौंकाया। अड़तीस जिलों में दूसरे चरण में वोटिंग से ठीक पहले ये आंकड़ा समझ लीजिए, जीत का गणित खुद समझ जाएंगे।
निकाय चुनाव के दूसरे चरण में कांटे की टक्कर सत्तारूढ़ BJP और विपक्ष के बीच दिखाई दे रही है। खासतौर से ये चुनाव अखिलेश के गढ़ में भी है, इसीलिए BJP को इस बार सपा से कड़ी टक्कर मिलने की संभावनाएं सियासी जानकार भी जता रहे हैं। UTTARPRADESH के अड़तीस जिलों में ग्यारह मई को दूसरे चरण में होने वाले शहरी स्थानीय निकाय चुनाव के लिए मतदान होना है। दो हज़ार सत्रह के निकाय चुनाव परिणामों पर गौर किया जाए तो इस चरण में सत्तारूढ़ भाजपा को बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी से कड़ी टक्कर मिलने की संभावना है। दो हज़ार सत्रह के निकाय चुनावों में बीएसपी ने मेरठ और अलीगढ़ में दो मेयर सीटों पर भाजपा को हराया था। इसके अलावा पांच अन्य मेयर सीटों पर भी मतदान होना है और इसीलिए हलचल का माहौल तेज दिखाई दे रहा है। दो हज़ार सत्रह में हुए निकाय चुनाव में इन जिलों में पचानवे नगर पालिका परिषद अध्यक्ष की सीटों में से BJP ने सैंतीस पर जीत हासिल की थी, जबकि सपा अठारह, बीएसपी चौदह और कांग्रेस तीन सीटों पर जीतने में कामयाब रही थी। लेकिन इन जिलों की दो सौ ग्यारह नगर पंचायतों में से BJP को महज पचास सीटें, जबकि सपा तैंतालीस, बीएसपी उनतीस और कांग्रेस सात सीटों पर जीत हासिल कर BJP को कड़ी टक्कर दे रही थी। सबसे रोचक बात यह है कि अयोध्या में जहां BJP पिछली बार राम मंदिर के मुद्दे पर चुनाव लड़ रही थी, इसके बावजूद सपा ने सभी चार नगरीय निकाय सीटों, एक नगर पालिका और तीन नगर पंचायतों पर जीत हासिल की थी और भगवा पार्टी यहां अध्यक्ष की एक भी सीट बचाने में सफल नहीं हो पाई थी। हालांकि इसके बाद दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनावों में मिली जीत और राम मंदिर के चल रहे निर्माण के बल पर BJP इस बार खुद को मजबूत स्थिति में देख रही है और BJP को लगता है कि इस बार उसे वोट जरूर मिलेगा। अड़तीस जिलों में से भगवा पार्टी दो हज़ार सत्रह में नौ जिलों इटावा, औरैया, कानपुर नगर, बांदा, चित्रकूट, बलिया, आजमगढ़, मऊ और अयोध्या में नगर पालिका अध्यक्ष की एक भी सीट नहीं जीत सकी थी। ग्यारह मई को सात नगर निगमों, पचानवे नगर पालिका परिषदों और दो सौ अड़सठ नगर पंचायतों समेत तीन सौ सत्तर शहरी स्थानीय निकाय नगर निगमों में पाँच सौ नब्बे वार्ड, नगर पालिका परिषदों में दो हज़ार पाँच सौ इक्यावन वार्ड और नगर पंचायतों में तीन हज़ार चार सौ पचानवे वार्ड में दूसरे चरण के तहत मतदान होने जा रहे हैं। इस चरण में सात हज़ार छह पदों के लिए एक दशमलव नौ दो करोड़ मतदाता उम्मीदवारों का फैसला करेंगे। दूसरे चरण में जिन अड़तीस जिलों में मतदान हो रहा है उनमें मेरठ, हापुड़, गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद, बागपत, बुलंदशहर, बदायूं, शाहजहांपुर, बरेली, पीलीभीत, हाथरस, कासगंज, एटा, अलीगढ़, कानपुर नगर, फर्रुखाबाद, इटावा, कन्नौज और औरैया शामिल हैं। इसके अलावा कानपुर देहात, हमीरपुर, महोबा, चित्रकूट, बांदा, अयोध्या, सुल्तानपुर, अंबेडकर नगर, बाराबंकी, अमेठी, बस्ती, संत कबीर नगर, सिद्धार्थनगर, आजमगढ़, मऊ, बलिया, सोनभद्र, भदोही और मिर्जापुर जिले भी शामिल हैं।